कुस्षन नंबर 11 तो प्रस्णावली 13.4 का कुस्षन है ग्यारवां तो इस कुस्षन को दो मैथड से लगा देंगे तो मैथड जो पहला है प्रति दर्स समस्ष्टी से इसका मतलब है यूग्म बनाकर दूसरा मैथड जो है दूइपद बंटन्स है मैथड डूइपद बंटन्स है तो सेकेंड मैथड और फास्ट मैथड जो है आपको सीखना है कि मैथड जो फास्ट है प्रति दर्स समस्ष्टी से यूग्म बनाकर इस को संस को लगा देंगे और मैथड टू जो है दूइपद बंटन्स है तो वीडियो जो है पूरा देखना तो आपको मैथड फास्ट और मैथड सेकेंड दोनों ही समझ में आ जाएंगे तो कुशन कह रहा है दो पासों को ट्रीक्स की फ्रत १ासा घ्याद कीजिए यग्स की फ्रतियासा है इसका मतलब है तो के अगया करना हैका कउब्स सबसे पहले हमें क्या बनाना है प्रतिदर समझ्टी किसका बनाना है दो पासों को यहमत उचाला गया तो यहां से हम क्या करेंगे प्रतिदर समस्टी बना लेंगा तो इसका हल प्रती दर्ज समस्टी यस एकॉल 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 तो पहले पासे पर एक से छे तक संख्या मिलेगी दूसरे पासे पर एक से लेके चे तक दो पासों को एक साथ उचाला गया तो हम इसका प्रती दर्ज समस्टी इंटू करके प्रती दर्ज समस्टी बनाएंगे तो बहुत सरल होता है इंटू कैसे जिब हम बन लेंगे बन के साथ एक साथ बन फिल वह लगया ऐसके बाद फॉर फाइव जो है जिए इंटू करेंगे तो इसल कितने यूश बनाएंगा आएगा ृँओ यहां पर कैसे बनेंगे देखो बन कामा बन लिख देखते हैं फिर बन कामा टू फिर बन कामा त्री कि बन कामा फूर बन कमा फाइब बन कमा शेक्स तो बन ने कितने यूग बनाए एक से छे तक तो अगर बन ने एक से छे तक यूग बनाए तो दो भी यूग छे ही बनाएगा तो यहां से लिखेंगे 2,1 2,1 2,2 2,2 2,3 प्रे 2,4 2,5 2,6 इसी तरीके से हम क्या करेंगे जल्द जल्द लिख लेता है तीन यहां पर तीन है यह भी कितने यूग बनाएगा छे बनाएगा तीन कमा एक तीन कमा दू तीन कमा तीन तीन कमा चार तीन कमा पांच तीन कमा छे अब यहां से फिर चार लेंगे चार कमा एक चार कमा दू चार कमा तीन चार कमा चार चार कमा पांच चार कमा चे अब इसके बाद पांच जब पांच लेंगे तो पांच का इंडू करेंगे तो कितने योग बनाएगा चे तो पांच कमा एक पांच कमा दो पांच कमा ते पांच कमा चार पांच कमा पांच पांच कमा चे अब लास्ट में कितना बचाए 6 तो 6 जो है 6 का इंटू करेंगे तो कितने यूग बनाएगा 6 तो यहां पर लिख लेते हैं 6,1, 6,2, 6,3, 6,4, 6,5, 6,6 तो कितने यूग बन गए हैं एनेस बरावर 36 यह करके लिख सकते हो 6 की गाद 2 बरावर 36 दो दो पासों को एक साथ उचला गया है अगर तीन पासों को इचला जाता तो झीघ काथ Google cloud Pra बर उचाला तो च्की काते ऐन दो परावं चाथेशा पार जाता तो चेकी गाते तुलों 16 है इसे रफ कर देते हैं क्योंकि कुश्चन में में दो पासों को एक साथ उचाला गया तो चेका इस पार परावर सक्तिस अब इसके बाद प्रती-दर करेंगे पहले क्या बना लेंगे ड्राइक्ता बंतन के बाद ही हम मात ग्याद कर सकते हैं तो प्राइक्ता को भेक्ट करता है तो यह सजी प्रत्यासा घ्याद कि अब यह सजी प्रत्यासा घ्याद करना आए अब यह देख लेते हैं यह किसके लिए किसके लिए चप्टों की संक्या को घ्यक्त करता है तो एक संद्रकक्र को कि आप एक साथा कुछल केवा मुष्वरस पिर्चिक गर्ठाइब कर दोनों पासों को तो एक साथ उचाला जाता है दोनों पासों पर हम देखेंगे छकों की संख्या दोनों पासों पर चकों की संख्या के लिए तो यहां दिर्शिक चर के संभावित मान निकालना है तो यहां पर दोगों यहां पर छे छे है नहीं है तो ऐसे यूग है जिस पर एक भी छे नहीं है तो इसका मतलब आपए जी रों आप ऐसे यूगम देखना है डोनों पासों बाउब च्छक्कों की मतारा थे तो अंबात करना तो यह उप्छे नहीए तो जीरों अब ऐसे यूगम है जिस पर एक पर यहापे भी नहीं है है छेखना दिखू कियों यह दोन जो पर से किता कितना लिखा जाएगा अब इस जादा ना टो लिख नहीं सकते तो गोँ क्षप को निकालें अब हमको ऐसे यूग देखना है जिस पे एक भी छे ना हो यह नहीं का मतलब होता नमबर किसके यूग के हमें नमबर किना है तो एक इसे हम यूग देखेंगे जिस पे एक भी छे ना हो तो एक इस पे छे नहीं है इस पे नहीं है और इस पे नहीं है इस पे नहीं इस पे नहीं इस पे नहीं तो कितने ऐसे हैं एक ये लाइन हो गई एक ये हो गई एक ये इस पे एक भी छे नहीं है कहा तक यहां तक देखो तो एक दो तीन चार पांच पंगती में पांच ही उदा है एक दो तीन चार पांच तो इस्तम में पांच है तो पांच बुड़े पांच कितना आएगा पचीस बड़े रुचाते regarding एनस कमान कितना 36 कि we यह एक तक याद करनी है वन की तो यहां पर देख लेते हैं कि एकशी कॉल न कॉल है एक एक पासे पर 6 ऐसे यू देखना है कि एक पासे पर चेओं तो एक पासे पर चेओं नहीं एक दो तीन चार एक पासे पर छे चाहें बाद में हो चाहें पहले उसे कोई दिकत नहीं होना चाहिए एक छे होना चाहिए तो बाद में छे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो एक पासे पर छे हो चाहें पहले पासे पर हो चाहें दूसरे पासे पर हो तो यहा यह पर कितने लिखे जाएंगे अनुकूल परिस्यतियां कितनी है तस और पूल परिस्यतियां कितनी है सकतितज अब हमको खिसका मान नेकर ला आए एकस इकॉल है इकस इकोल कुछ इं एकस इक्वрий सिपर टू अब ऐसे युग देखना है कि दोनों पासों पर छहे होना चाहिए तो एक्स इक्वल टू दोनों पासों पर छे एक ही है एक ही है देवो तो अनुकूल परिस्थितियां कितनी है बन कूल परिस्थितियां यहां से देखो एन इस वराबर 36 है अब इससे इससे क्या बना लेंगे प्राइक्टा बंटन तो इसे रफ कर देते हैं तो प्राइक्टा यहां पर लिख देते हैं कि गया है तो यह जो है मैंतर से हम इसको क्या कर रहे थे सॉल्ब कर रहे था है मैंतर फाइस्ट मैंतर फाइस प्रतिदर समझ्टी बनाकर ठीक है मैं तू जो है जो लगा लेंगे तो सबसे पहले हमें प्राइक्टा बंटन है कि एक्स का मान कितना आया जीरो वन टू या दर्चिक चर्क जीरो वन टू जीरो की प्राइक्टा कितने निकाली थी हुआ थी 25 depa Item 36 यहां पर दो 10 unstable L甚麼 नकरना जो पृत्यसा में ग्यात करना होता है जब भी मार्जधी हृँ प्रशरड अव मानक ग्यात करना थैसे कि ग्यात नहीं करना क्योंग बाद में लासा लेना पड़ता है तो लासा लेने के लिए हम यहां पर क्या करेंगे तो आई से रखो दस बटे 36 अब यहां पर देखो टू है यहां पर तो एक सिक्वल टू की प्राइक्टा कितनी है वन अपॉन 36 अब दो प्राइक्टा बंटन की यह सही फॉर्म है या नहीं चेक करें पत्चीस और दस पाइटीस पाइटीस और एक 36 बटे 36 और सिगमाब्पीएक्षड चामाना यहा है तो यह प्राइक्टा वट्टन की क्या सही व अगर सही फॉर्म है तो प्रत्यासा यत्यान की ग्यान करना अगर से सब्सक्राइब का इसका सिंबल क्या होता मातगा जिएक्स सेग attackией कि एक्स पी एक्स इस जो है जीरो है यह फर जीरो लिख भ읍 है अब इसके बाद पिएक्स इक्वल कैंगर टीक है ऐसे करके लिखें लोग पिलस एक्स का मण कितना है फान पिए सिक्वल On फिर पिलस सिखमा का मतला होता पदों का योगफ़ एक से कमान कितना है तो पी एक्स एक्वल कितना रहेगा तो अब हमको मान रखना यह तो जीरो हो जाएगा ठीक है बन एक्स एक्वल वन की प्राइक्ट आ कितनी है दस बटे प्राइक्ट आ है बना पॉन थिरी अब बना पॉन थिरी का मतलब है अगर तीन का भाग लगा दें तो पूरा-पूरा भाग नहीं जाएगा जब भी प्रत्यासा का मतलब है माद रिखाद करना है यह मानक विचलन या पर सदर ग्याद करना होता है अगर पुरा-पूरा भाग नहीं जाता है तो हम ऐसे छोड़ देंगे पुरा-पूरा बाग नहीं जाएगा तो वना-पॉन थिरी इतने रखेंगे ठीक है अब इसका यहां पर क्या लिखेंगा मैं तो इसे रफ कर देता है कि अच्छा कि अच्छा कि मैं तर्टू किसके लिए दूइप दो बंटन सा दूई पद वंटन से क्या होता है कि प्रयक्ता निकालना पड़ती है इसमें प्रतिदर समझती नहीं बनाएंगे तो दो पासों को दो पासे हैं उसको क्या क्या गया उचा लगे हमें इससे कोई मतलब नहीं दो पासे उचाले चाहेते हैं हमें इसका प्रत्यासा ग्यात करना है यह प्राइक्ता बंटन हो यह प्रत्यासा लिखा हो तो जिसके लिए लिखा हो उसकी अमई प्रत्यासा निकालना पड़ती है today , if 4 country JNK किसके लिए हैं तो हम सबसे पहलेए hon कि कितनी बार उचाल लगा है दो बार तो जाले जाएं तीन वड़ चाहें पांच वर तुमको क्या करना है कि एक पांचे पर निकलना है सबसे परएब एपार बंटन में यही काम होता है एक सेट धर कुंटी प्रइक्ट था ही बरावर लिए यह से पर एक पासे पर 6 प्रिकट होने की प्राइक था कितनी आएगी एक पासा मतलब 1 2 3 4 5 6 टोटल कितनी प्राष्टियां है 6 अनुपूर प्राष्टियां कितनी है एक तो वरापान 6 क्यों कैसे निकालना one मैनसबी क्योंकि प्लस क्यों equal क्या होता है हौत तुदं मैनस बना आप ओन 6 क्यों कितना आएगा 5ौ मैं 65 से मैं से मैं प्राष्फ पटे से इसके बाद यह दतीर चिल निकालना है किカンタर चिल किसके लिए किसके लिए निकाल ला है याद दर्चिक चर्ट जो है यदि एक छक्कों की संख्या को व्यक्त करता है याद दर्चिक चर्ट छक्कों की संख्या के लिए दोनों पासों पर दोनों पासों पर छक्कों की संख्या के लिए छक्कों की संख्या के लिए तो च्छकों की संख्या के लिए दोनों पासों पर यहां पर लिखा दोलों पासों करे यहां पर लिखा जाएगा दोजी पर ëंडर में लिखने हैं प्रतिधर समगती जनाती हो दिखे और पapter होता है यहां पर की जौर्फ पढ़ती है क्योंकि एन-की पर ह। encourage you क्या है याद कर लेना थिक विटे तो इन मतलब संभावितंगा नेखा लाएं दूनों भासो हो पर चखकों की संक्या किलिए कि न समस्में क्या होता है दो पासें हैं आपके पास एक पहला पास आए एक दूसरा है अगर दोनों हम पासे उचालते हैं और दोनों पर छे नहीं आता है तो यहां पर क्या लिखेंगे जीरों अगर एक पर सिक्स आ गया और दूसरे पर कुछ भी आया लेकिन छे नहीं आया दूसरे पर छे नह नहीं आया तो यहां पर बंद आप अब इस पर भी 6 तो संभावित मान कित्वे मत्द दो जीरो बंड डू इस से ज़्यादा संभावित मान एक्स आरके नहीं निकल सकते क्यों दोनों पास ओपर छठकों कि संग्या अब दो तो से ज्यादा है तो हम यहां पर यहां तरीच निकार ले सकते तीन चार पॉंच यह नहीं करके इसके बाद हो प्रयक्त तक याद करनी है तो और इक प्षिरो के जिरो कि नाओ पी आर इकवल 0 सबसे पहले हम क्या करेंगे यंकामाल लिखो यंकामाल अगर पासा सिक्टावाला घुस्षन आ पासा कितनी बास हो चुछ को उछलों गया तो वासों को एक सब चाहलों डिक्त ओला गया तो यहां से लिखी जाती है अब टू सी जीरो कमान बन होता है अब क्यों कमान देखो पांच बटे छे अब इसके बाद इसकी गाज जीरो बन लिखो तो कितना आएगा यहां पर गाज दो है दो लिख दो बचम पच्चीस बटे चत्यस अब जीरो की पता कर लिए कि वन के लिए एनजी आज तो टू सी वन क्यूं की का दो में से एक गया एक पी की गाज यहां से लिखी जाती है तो टू सी वन कमान टू होता है क्यूं कमान पांच बटे छे है और वभी कमान एक वट्टे बनापॉन सेक्स है दो बंचे दस वट्टे चाटेस अब दो तियां चेज़े दो से चेकाड़ने काटें गए क्योंकि कोशन में प्रत्यासा माद दी आप प्रसरड माद प्रसरड मानक विचला तीन अगर मान पूछे जाते हैं तो हमको क्या करना है काटना नहीं है ठीक है अब इसके बाद यहां से लिखी जाती है यहीं आपको लिखना है इसके आपको लिखना है यही विए लिखना है यही यही लिखना है आप लोगी वन आप आप तरी आएगे तो यह दो मैथ अब आप लोगी से क्या करो नोड करो करो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो